लक्समबर्ग, जो आर्थिक रूप से सबसे समृद्ध और मुक्त समाजों में से एक माना जाता है, एक छोटा सा देश, वहाँ तलाक दर सत्यासी प्रतिशत है। स्पेन तलाक दर करीब पैंसठ प्रतिशत, रूस इक्यावन प्रतिशत, अमेरिका तैंतालीस प्रतिशत, भारत डेढ़ प्रतिशत। आप तय करें कि क्या कारगर है, क्योंकि शादी इससे संबंधित नहीं है कि वो कैसी हुई, किसने उसे तय किया, आपके माता पिता ने उसे तय किया या एक कमर्शियल वेबसाइट ने तय किया, एक डेटिंग ऐप ने तय किया या एक स्थानीय बार ने तय किया जब आप नशे में थे, या आपके कंफ्यूज्ड दोस्तों ने इसे तय किया, या आपने खुद कंफ्यूज्ड होकर इसे तय किया। वैसे भी ये एक व्यवस्था है। ये सबसे अच्छा होगा कि जिम्मेदार, समझदार लोग इसे तय करें। ये विचार कि arrange marriage यानी एक तरह की गुलामी, ये निर्भर करता है, क्योंकि हर जगह शोषक लोग हैं। कभी-कभी आपके माता-पिता खुद शोषक हो सकते हैं। वो अपने खुद के कारणों, अपने मूर्खतापूर्ण पूर्वाग्रह, अपने धन, अपनी बकवास के लिए वो इसलिए ऐसा कर सकते हैं। खैर,
<laughs>
वो दर्शन देख रहे होंगे, लेकिन कुछ दिन पहले ही किसी ने पूछा कि वो अपने लड़के के लिए लड़की चुनना चाहते हैं। एक लड़की काफी शिक्षित है, सुंदर है, दूसरी लड़की के पिता बड़े आदमी, तो मुझे क्या करना चाहिए? तो मैंने एक आसान सवाल पूछा, आप लड़की से शादी करना चाहते हैं या किसी की दौलत से? आप मन बना लीजिए, क्योंकि मुझे नहीं पता कि आपकी प्राथमिकता क्या है। यह प्राथमिकता पर निर्भर करता है। अगर प्राथमिकता यह है कि शादी से किसी की दौलत आपकी हो जाए और यही मायने रखता है, ठीक, यह आपकी पसंद है कि ऐसा जीवन आपने चुना है।
এবার ঘোরো। হ্যাঁ ওয়েট করো ওয়েট করো ওয়েট করো ওয়েট করো।
जब मैंने शादी की, मुझे उनका पूरा नाम नहीं पता था, उनके पिता का नाम नहीं पता था, मैं भारत में उसकी जाति या कुछ भी नहीं जानता था।
ये सुनकर मेरे पिता बोले, क्या तुम्हें उनके माता पिता का नाम भी नहीं पता? तुम नहीं जानते कि वो कौन है, क्या है? तुम शादी कैसे करोगे? मेरी ऐसी किसी भी चीज़ से शादी करने की योजना नहीं है जो आमतौर पर एक लड़की के साथ आ सकती है। बस लड़की से। ये बात है। ठीक है। सभी ने सोचा, ये एक आपदा है। आप जानते हैं। खुद से बने सलाहकार हमेशा होते हैं। हालाँकि मैंने जीवन में किसी की सलाह नहीं ली। वो सलाह देते रहे। वो बोले, आप जीवन में सबसे बड़ी गलती कर रहे हैं। ये एक आपदा होगी। मैंने कहा, जो भी हो, जैसे भी हो,
Whichever way it happens, I knew this much.
मुझे पता था, ये मेरे ऊपर है इसे आपदा बनाना या सफलता। क्योंकि आप किससे शादी करते हैं, कैसे शादी करते हैं, कैसे तय किया गया था, किसने तय किया था, इसका महत्व नहीं है।
How responsibly you exist, that's all there is.
आप कितने जिम्मेदार हैं, यही सब कुछ है। तो पूरी बहस ये है, क्या तय की गई शादी बेहतर है या स्थानीय बार में मिलना बेहतर है? ठीक है, मुझे लगता है जब आप थोड़ा नशे में नहीं होते हैं तो आपके निर्णय थोड़े बेहतर होते हैं। अगर कोई 18-20 साल का पुरुष या महिला, युवक या युवती शादी करना चाहते हैं तो वो किससे शादी करेंगे? उनके संपर्क वही हैं। उन दस लोगों के भीतर जो वो अपने जीवन में जानते हैं, एक लड़का या एक लड़की से आप शादी करते हैं, तीन महीने में आप जान जाएँगे। पर ज्यादातर देशों में एक कानून है तो कम से कम दो साल आपको झेलना होगा। ये जेल की अवधि जैसा है। अगर आप गलती करते हैं तो कम से कम दो साल आपको झेलना होगा। फिर आप तलाक दे सकते हैं। ज्यादातर देशों में ऐसा है। वैसे कई धर्मों ने यह तय किया है कि तलाक पूरी तरह से गलत है, आप तलाक नहीं दे सकते। पर जहाँ ऐसे धर्मों का पालन किया जाता है, वहाँ तलाक की दर सबसे अधिक है। तो भगवान के हुक्म ब्रेकअप को रोकने में सक्षम नहीं है। कानून ब्रेकअप रोकने में सक्षम नहीं है। आपको यह समझने की जरूरत है, जब माता पिता तय करते हैं, मैं एक, मैं एक बुनियादी सवाल पूछ रहा हूँ, क्या आप मानते हैं? हो सकता है उनका निर्णय सबसे अच्छा ना हो, पर वो आपका हित सबसे ज्यादा देखते हैं। पर आप उनसे परे परिपक्व हो गए हैं तो अलग बात है, आप खुद निर्णय ले सकते हैं। पर अरेंज्ड marriage एक गलत शब्द है। सभी marriage अरेंज्ड होती हैं। किसके द्वारा? यही एकमात्र सवाल है। मुझे लगता है कि उनके तय किए जाने का सबसे अच्छा तरीका है जिन्हें आपकी भलाई की सबसे अधिक चिंता है, जिनकी बड़ी पहुँच है, क्योंकि आप दुनिया में सबसे अच्छा आदमी या सबसे अच्छी महिला नहीं ढूंढ सकते, क्योंकि पता नहीं वो कहाँ है।
With limited contact that we have, what is the reasonable?
सीमित संपर्क के साथ जो भी उपलब्ध है, हम उनका जोड़ा बना सकते हैं, बस इतना ही है। तो इसीलिए इन समाजों में तलाक की दर वैसी है। जिनके बारे में मैंने बात की, उन समाजों में सफलता की दर बहुत स्पष्ट है। जब माता पिता आपके जुड़ने का आधार होते हैं तो ये थोड़ा बेहतर होता है, क्योंकि वो थोड़ा आगे की सोचते हैं। वरना आपको उसके कपड़े पसंद हैं और आप आज शादी करना चाहते हैं। कल सुबह आपको एहसास होगा कि आप उसके साथ रहना ही नहीं चाहते।
<laughs>
तो क्योंकि आप 18-20 वर्ष के होते हैं तो कई मजबूरियों या दोस्तों के दबाव के कारण कुछ निर्णय ले लेते हैं जो जीवन भर नहीं टिकेंगे। या कभी कभी आप वाकई किसी से जुड़ जाते हैं और यह सफल होता है, यह अलग मामला है। तो तय करना, सब कुछ तय किया जाता है, कृपया ये समझें। आप बहुत सारी चीज़ें सोच सकते हैं। यह आपकी भावना या आपके लालच द्वारा या आपकी, आपके प्रियजनों द्वारा यह किसी न किसी तरह से तय किया जाता है।
It is an arrangement.
ये एक व्यवस्था है। आप ये कैसे करेंगे, ये आपकी पसंद है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये तरीका है या वो तरीका है, लेकिन जैसे भी आप करते हैं, कृपया इसे ज़िम्मेदारी से, खुशी से करें। अगर आप आप जानते हैं कि कहा जाता है विवाह स्वर्ग में बनते हैं, पर आप अपने भीतर नर्क बना रहे हैं। विवाह स्वर्ग में बना है तो बहुत सारे लोग जल्दी वहाँ जाना चाहते हैं। ये वहाँ बना है तो वो वहीं जाकर इसे ठीक करना चाहते हैं। नहीं, आपको समझने की ज़रूरत है कि आप अपनी शारीरिक, मानसिक, भावनात्मक, सामाजिक और कई अन्य ज़रूरतों की वजह से आप जुड़े हैं। अगर आप हमेशा याद रखते हैं कि मेरी ज़रूरतों की वजह से मैं आपके साथ हूँ, आप इसे ज़िम्मेदारी से करेंगे। शुरू में आप ऐसे ही होते हैं, कुछ समय बाद आपको लगता है कि उसे आपकी ज़रूरत है, फिर आप गलत व्यवहार करना शुरू कर देंगे। फिर कई अलग अलग तरीकों से कड़वाहट ज़रूर शुरू हो जाएगी। ऐसा हुआ। एक युवक और एक युवती की सगाई हुई।
तो एक बार इस तरह नहीं, एक डायमंड होना चाहिए। रिंग पहनने के बाद युवती ने युवक का हाथ पकड़कर कहा, आप मेरे साथ अपना दर्द, अपने संघर्ष, अपने कष्टों को साझा कर सकते हैं। आप हमेशा मेरे साथ साझा कर सकते हैं। आदमी ने कहा, ठीक है, पर मुझे कोई संघर्ष या पीड़ा या समस्या नहीं है। उसने कहा, हाँ, पर हमने अभी शादी नहीं की है। तो
If
अगर आपको लगता है कि आप दर्द, संघर्ष, समस्याओं से भरे हैं और आपको किसी के साथ की जरूरत है तो परेशानी होगी। आप खुद को एक आनंदमय, अद्भुत इंसान बनाते हैं, फिर आप देखेंगे आपका काम भी अद्भुत होगा, आपका घर भी अद्भुत होगा, आपका विवाह अद्भुत होगा, सब कुछ अद्भुत होगा क्योंकि आप वैसे हैं। इसे ठीक किए बिना आपको लगता है कि कोई और आपको ठीक करेगा तो आपके लिए मुश्किल और निश्चित रूप से दूसरे व्यक्ति के लिए दुर्भाग्यपूर्ण परिणाम होने वाला है।